हाई मैं हूँ तुशाबो और आप देखरें फंडू कंटेंट ये साल का बिग बॉस बारा हमें ज़्यादा एंटेटेन नहीं कर पा रहा है बिग बॉस बारा के घर वाले यानि की कंटेस्टिंस वो भी सारे थंडे हैं पर इन सब कंटेस्टिंट में से एक ऐसा कंटेस्टिंट है जो हम सब को बहुती ज्यादा ड्रामा दे रहा है क्या आप लोग बता सकते हैं मैं किसकी बात कर रही हूँ जी हाँ मैं बात कर रही हूँ स्रीशंद की हमने घर के अंदर भी देखा और घर के बाहर भी देखा स्रीशंद की खूब प्रशन सा हो रही है लोग चाहे उनकी अच्छाई करे या उनकी बुराई करे पर बाते तो उनकी ही हो रही है चलिए हम आपको ऐसे तीन कारण देते हैं जिस वजा से बिग बॉस बारा में सर्फ स्रीशंद एक अकेले ऐसे कंटेस्टन्ट है जो हमें एंटर्टीन कर रहे हैं जैसे कि हम सब जानते हैं बिग बॉस बारा में आने से पहले स्रीशंद इंडिया के लिए क्रिकेट खेल चुके हैं और साथी साथ उन्होंने सावथ की पिच्चरों में काम भी किया है और अब तो उन्होंने बिग बॉस बारा के घर के अंदर आने के बाद अपनी fan following और भी ज्यादा कर जुकी है कारण नमबर दो स्रीशन चाहे रोए चाहे गुसा दिखाए या चाहे अच्छे से बात करे वो जो भी करते हैं उसमें बहुती ज्यादा ड्रामा होता है स्रीशन अपने emotions खुल के express करते हैं जिस वज़ा से वो सरफ घर में ही नहीं बलकि घर के बाहर भी खूब नजर में आ रहे हैं कारण नमबर एक बिग बॉस बारा के घर में सारे घर वालों से ज्यादा स्रीशन सबसे ज्यादा चालाख है चाहें वो कुछ भी कर ले आखिर में चीजें उनके मताबिक ही होती है कभी कबार तो ऐसा लगता है शुरू से जो वो ड्रामा करते हैं वो सब उनका गेम प्लान होता है यहां तक कि घर वालों को अभी तक ये बात समझ में भी नहीं आई है इस चीज का फाइदा स्रीशन्त खूब उटा रहे है तो ये थे हमारे तीन कारण कि बिग बॉस के घर में सिर्फ स्रीशन्त ही अकेले ऐसे हैं जो हमें एंटेटीन कर रहे हैं बिग बॉस बारा की ऐसी अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करिए फंडू कंटेंट को अगर आपको ये वीडियो पसंद आये तो इसे लाइक करिए कमेंट करिए और शेर कीजिए